जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? मैं आपके astrologer हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपकी सारथी हूँ। महाभारत में जब महाभारत ख़त्म हुई तो श्री कृष्ण से नारद जी ने आकर पूछा कि हे प्रभु, सबसे बलवान कौन था? कौन था जो सबसे ताकतवर था जिसने इस महाभारत को जितवा कर रख दिया? बहुत प्यार से मुस्कुराते हुए, बस एक यही चीज़ मुझे अपने ठाकुर जी की बहुत प्यारी लगती है। और सच में जब भी आप कृष्ण का नाम लेंगे ना, आपको वो हल्की सी मंद मंद मुस्कान याद आ जाएगी और आपको समझ आ जाएगा कि ये वही हैं। तो चलिए, उन्होंने ऐसा बोला कि नारद जी मुस्कुराते हुए अपनी उस प्यारी सी मनमोहक मुस्कान के साथ उन्होंने बोला कि नारद जी, बलवान तो सिर्फ एक ही चीज़ थी जिसने महाभारत रचवा भी दी और जितवा भी दी। नारद जी ने कहा, अच्छा प्रभु आप? बोले नहीं, समय। समय के अंदर बहुत ताकत होती है। कहते हैं ना, इंसान बड़ा ना होत है, वक्त होत बलवान, और भीलन लूटी गोपियां, वही अर्जुन वही बाण। तो इंसान से, भगवान से अगर ज्यादा ताकत किसी के पास है तो वह है समय की। बस एक समय आता है हर एक चीज का, कुछ क्षण, कुछ पल, कुछ महीने, कुछ घड़ी, कुछ घंटे, यही तो गणना करनी होती है। शायद इसीलिए ज्योतिष का जन्म हुआ था। ज्योतिष इसीलिए बनाई गई थी कि उस समय को हम गिन लें, उस समय को हम पढ़ लें, उस समय का हम निर्धारण कर दें और सामने वाले को हम ये बता दें कि बेटा इतना समय काट लो, साढ़े साती का साढ़े सात साल काट लो, ढैया का ढाई साल काट लो, राहु की महादशा का आधा साल काट लो, अगर शनि बहुत दिक्कत कर रहा है तो किसी भी तरीके से साढ़े तीन साल जीवन के काट लो, तो देखना जीवन में से परेशानियां दूर हो जाएंगी। समय की इसी गणना को जानने के लिए और लोगों को उस समय से लड़वाने के लिए शायद श्री हरि विष्णु ने और मेरे ठाकुर जी ने ज्योतिष एक निर्माण किया होगा, ऐसा मेरा सोचना है। मुझसे अगर ज्योतिष की परिभाषा पूछी जाए तो मैं यही कहूँगी, और ज्योतिषी की परिभाषा पूछी जाए तो मैं ये कहूँगी कि वो इंसान, वो गुरु जो आपके बुरे से बुरे समय में आपको एक हिम्मत की तरह, एक पिलर की तरह खड़े रहकर ये बता दे कि नहीं, हारना नहीं, अभी वक्त बाकी है, अभी बहुत सारी जंग जीतनी है, बस थोड़ा सा कठिनाई है, निकाल ले बेटा। होता नहीं है, हम किसी रास्ते पर जाते हैं और वहाँ पे बहुत सारे गड्ढे होते हैं, उबड़ खाबड़ रास्ता होता है और हम ये सोचते हैं कि कब ख़त्म होगा। किसी को बुलाते हैं, भैया आओ ना ज़रा बताना ये कितना ऐसा रास्ता है।
तो वो बोलता है ज़्यादा नहीं है, बस वो आगे तक वो दिख रहा है वहाँ तक है। बस ज्योतिषी भी वही है, आपको सिर्फ वही गणना करके देता है कि इतना सा समय है, इसे निकाल दीजिए, उसके बाद का समय बहुत अच्छा है। इस बुरे समय पे किसी भी चीज़ से हमें हारना नहीं चाहिए, वक्त के हराए भी नहीं हारना चाहिए। अगर हमने इस मुसीबत की घड़ी को पार कर लिया, इस दुख, इस दुविधा की घड़ी को पार कर लिया, तो ये मान के चलिए आने वाला समय अपने आप ही सुखद हो जाएगा। दुख में दुखी होना बहुत आसान होता है, मुश्किल होता है उस दुख में सुखी हो जाना। किसी किसी को अपने बुरे वक्त से बहुत सारे गिले शिकवे होते हैं। मैं बहुत पूजा करता हूँ, मैंने आज तक कोई बुरा काम नहीं किया, मैंने इसके साथ ये किया फिर भी मेरे साथ ये हुआ। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि जब वक्त बुरा हो, ये मत गिनो कि आपने क्या किया, ये देखो कि आपको अब क्या करना है। नई चीज़ों का निर्माण करें, अपने मन को, अपने मस्तिष्क को पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएं। दो नेगेटिव थॉट्स आए, अगर आपके मन के अंदर डिप्रेशन आए, आपके मन में सुसाइडल प्रवृत्ति आए, उसी समय अध्यात्म का हाथ पकड़ लो, उसी समय किसी गुरु के शरण में चले जाओ, उसी समय किसी को अपना गुरु, अपना इष्ट बना लो और उनको बस समर्पित करके ये कह दो कि मैं अब अपने बस में नहीं, मेरा रास्ता अब मेरे हाथ में नहीं, मैं ज़िंदगी से हारने जा रहा हूँ, हाथ थाम लो, मुझे अब आपकी ज़रूरत है। जब आप ये सोच ही चुके हो कि आपकी ज़िंदगी अब आपके काम की नहीं, तो वो किसी और को दे दो ना, उसके काम आ जाएगी। क्या पता वो इंसान इतना काबिल आपको बना देगा कि वापस आपको आपकी ज़िंदगी से प्यार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन, बहुत ज़्यादा सुसाइडल प्रवृत्ति अगर आ गई हो आपके अंदर, बहुत छोटे से कुछ उपाय हैं जो आपको कर लेना चाहिए, जिससे आपके घर के अंदर से, आपके मन के अंदर से, आपके दिमाग के अंदर से नेगेटिविटी चली जाए। उस एक क्षण में आप कुछ ऐसा डिसाइड ना कर लें जिससे ना जाने कितनी ज़िंदगियां तबाह हो जाए। कमज़ोर पड़ना बहुत आसान होता है, बहुत मुश्किल होता है मजबूत बनना। परेशानियों से हार जाना बहुत आसान होता है, मजबूत होना, उन परेशानियों से लड़ना, यही तो मुश्किल होता है। इस मुश्किल घड़ी में जो इंसान मजबूती से खड़ा हो गया, मेरे हिसाब से वो सच में मनुष्य कहलाने के लायक होता है। आपकी गुरु होने के नाते, सारथी होने के नाते, मैं सदा सर्वदा अपने परिवार के साथ यही विनती के साथ आगे बढ़ती हूँ, कभी भी हारो, हारना मत, हार को हराना, हारना मत। जिंदगी कितने भी कष्ट दे, मुस्कुराते हुए चलना और कहना कि कोई बात नहीं, इनसे तो पुराना याराना है, फिर मिलेंगे, अभी तो चलते हैं आगे की तलाश में।
अगर आप मेरे परिवार से जुड़े हैं, कभी अपने आप को मरने की स्थिति पर लाने की मत सोचना, किसी को ज़िंदगी देने की सोचना, ये सोचना कि मैंने एक जीवन लिया है, मैं किसी को ज़िंदा कर दूं, किसी को बना दूं, किसी को खड़ा कर दूं, आपके जीवन का उद्देश्य वो होना चाहिए, ना कि खुद को ख़त्म कर लूं। ये थॉट्स आपके दिमाग में आने चाहिए। मैं अक्सर औरतों को मना करती हूँ, मुझे रोने वाली औरतें पसंद नहीं, मुझे वो औरतें बिल्कुल पसंद नहीं जो ये कहती हैं बात बात पे कि हम मर जाएं, हम सुसाइड कर लें, हम ऐसा कर लें, हम वैसा कर लें। कायर इंसान मेरे परिवार का सदस्य नहीं। मजबूती से खड़े रहिए, क्योंकि मजबूती ही जीवन है और जो इंसान मजबूती के साथ जीवन जीता है वही तो आदर्श बन के और लोगों के लिए एक मिसाल बन जाता है। चलिए, बहुत बातें हो गई, कुछ उपाय भी लिख लेते हैं। क्या करना है आपको? बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं जीवन से, तो क्या करना चाहिए आपको? शनिवार के दिन सात कील और एक नींबू ले लेना चाहिए। अपने सिर से सात बार घुमा लेना चाहिए। कील को काले धागे से बांध देना चाहिए और नींबू के ऊपर लाल धागा बांध देना चाहिए। दोनों पे थोड़ा थोड़ा सिंदूर डालने के पश्चात आप उसे किसी चौराहे पर छोड़ाइए। ये कार्य आपको लगातार पाँच हफ्ते तक करना है। पीरियड्स चल रहे हों तब भी आप ये कार्य करें, छोड़े नहीं। देखिएगा नेगेटिव टाइम खत्म हो जाएगा। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हो, महामृत्युंजय का जाप चालू कर दीजिए। खुद नहीं कर सकते अपने कमरे में सारे टाइम बजाते रहिए। आपको अपने आप एक ऊर्जा प्राप्त होगी, आपको अपने अंदर अपने आप बल मिलेगा, आपके जीवन को एक सहारा मिलेगा जिससे आप निकल जाएंगे। अगर आपको बहुत रोना आता हो, आपके साथ बहुत ज़्यादा ऐसा आपको लगता हो कि मेरा मन बार बार टूटे चला जा रहा है, मैं बहुत ज़्यादा डाउन चली जा रही हूँ, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको पानी, बहते हुए पानी के अंदर थोड़ी देर पैर डाल के बैठ जाना चाहिए। बहता हुआ पानी ना हो तो एक बाल्टी ले लीजिए, उसके अंदर थोड़ा सा नमक डालिए और पैर डालकर बैठ जाइए। अपने घर के नॉर्थ में नीले रंग से ओम लिख दीजिए। बहुत अजीब है लेकिन बहुत कारगर चीज़ है। नीला रंग पानी का प्रतीक होता है, आसमान का प्रतीक होता है, विशालता का, प्रवाह का प्रतीक होता है। नीले रंग को आप अपने नॉर्थ में ओम बनाने से आपके अंदर की सारी नेगेटिविटी और आपके डिप्रेशन से आपको मुक्ति मिलने लगेगी। जीवन के अंदर अगर बहुत ज़्यादा संघर्ष चल रहे हैं, शिव जी का जाप चालू कर दीजिए, रुद्राभिषेक करा सकते हैं, बिल्कुल कराना चालू कर दीजिए। सावन में, अभी सावन आने वाले हैं, सावन का पानी इकट्ठा कर लीजिए और उससे स्नान करना चालू करिए। देखिएगा जीवन के अंदर परिवर्तन ज़रूर आ जाएगा। माता से एक चांदी का टुकड़ा लेकर गले में पहन लीजिए। अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत लग रही है, हाथ के अंदर चांदी के कड़े या फिर चांदी की कोई भी ब्रेसलेट लेकर तुरंत प्रभाव से पहन लीजिए। चांदी के ग्लास में पानी पीना चालू कर दीजिए, पानी का दान करना चालू कर दीजिए, पानी की बोतलें लेकर ज़रूरतमंद लोगों को देना चालू कर दीजिए।
आपको अगर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी महसूस होती है, बहते हुए जल के अंदर कुछ मछलियाँ छोड़ आइए, बहते हुए जल के अंदर मछलियों को आटे की गोलियाँ खिलाइए, बहते हुए जल के साथ थोड़ी देर बैठिए, बहता हुआ पानी उसकी आवाज़ें सुनना चालू करिए। अपने घर में एक फाउंटेन रख लीजिए, नॉर्थ के अंदर पानी भर के एक बॉल के अंदर रख लीजिए, अपने बाथरूम के अंदर फिटकरी रख लीजिए। बहुत सारी छोटे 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 उपाय हैं, करना चालू करिए, जीवन में परिवर्तन ज़रूर आएगा। तो चलिए मैं दे देती हूँ आज की टिप ऑफ द डे। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जा रहा है, नेगेटिव थॉट्स के साथ जी रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए? बहुत सरल सा उपाय मैं आपको बता देती हूँ। आपको उसके हाथ से प्रत्येक सोमवार को आटे के अंदर गुड़ मिलाकर रोटी बनानी है और वो गाय को खिलवानी है। अगर बच्चा अपने हाथ से खिला दे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप ये कार्य करना चालू कर दीजिए। मीठी रोटी गाय को खिलाइए, देखिएगा उस बच्चे का डिप्रेशन धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएगा। वास्तु ऑफ द डे, अगर आपके बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी या दिक्कतें चल रही हैं तो आपको अपने घर के नॉर्थ में पानी ज़रूर रखना चाहिए। बहते हुए जल का प्रवाह अपने नॉर्थ में ज़रूर स्थापित कर दीजिए, आपके बच्चे के जीवन से नेगेटिविटी जाने लगेगी। घर में कोई भी नल टपक रहा हो तो उसको तुरंत प्रभाव से बंद कर दीजिए। इससे भी माइंड के अंदर बहुत सारी नेगेटिव थॉट्स आती हैं, सुसाइडल टेंडेंसी आती है और साथ में आदमी खुद आत्महत्या करने के लिए बार बार खुद को प्रेरित करता रहता है। अगर आपके घर में कोई भी सदस्य आपको इन सब गतिविधियों के अंदर नजर आए, बहुत उदास बैठा हुआ, अकेला बैठा हुआ, बातों को छुपाता हुआ, बात बात पर उसकी बातों में वो बात कुछ और कर रहा हो, सोच कुछ और रहा हो, अगर उसकी बातों में हकलाहट आने लगे, अगर उस बंदे के आपको व्यवहार में परिवर्तन दिखने लगे, अगर वो फेक हंसी हंस रहा हो, अगर वो बात बात पर आपसे कटने की कोशिश कर रहा हो, अगर कोई अकेला ही रहना चाहता हो, तो नेचुरल बात है कि वो एक डिप्रेशन के फेज़ में आ चुका है। पहचानिए, सिम्टम्स देखिए और उसको उसमें से बाहर निकालने के लिए सहायता करिए। मेरी किसी भी तरह की सहायता आपको चाहिए हो तो आप मुझसे संपर्क कर लीजिए। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्ते में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप हमें Facebook और Instagram पेज पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। ख्याल रखना, प्यार से रहना और उनको भी प्यार से रखना जिनसे आप प्यार करते हैं। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं।
अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में best astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।